खरगोन जीले के गराम टेमरना पंचायत के तीन फालियों में वर्षों से चली आ रही सड़क निर्मान की मांग पूरी नहीं होने से आख्रोस पनतने लगा है मंगलवार को गाओ के सेक्रों लोग कलेक्टेट पोचे जहां पर रोड नहीं तो वोट नहीं के नारे लगाए इसके बाद कलेक्टर को आविदिन सुपह है गाओं के बलीराम अरसे ने बताया कि वो धन गाओं भावसी हो और भंडारिया फालिया के निवासी होकर खरगोन विदहन सभा के मद दाता है आजादी के बाद से अब तक हमारे गाओं में कोई भी विकास कारी नहीं हुआ है जिससे लोगों का पैदल निकलना भी मुश्किल हो गया है बच्चे इसकूल नहीं जा पा रहे हैं जन प्रतिनीदी केवल वोट मांगने आ जाते हैं विधायक सहीज सांसत ने कई बार आशवशन दिया लेकिन अमल आज तक नहीं हुआ उन्होंने कहा कि यदि प्रसासंद्वारा सड़क को चलने लायक नहीं बनाया गया तो आगामी चुनावों का भहिशकार करेंगे विरो रिपोर्ट खरगोन हमारी मांगे हम तीन गाओं के कल लोग आये हैं यापर और दो पिकप भरके आये हैं यापर और हमने कलेक्टर साब से मांग की हैं कि हमारे यहां जो तीन फाल्या जो बीचो बीच है इधर टेमर नहीं पड़ता है जो हाईवेर और खंडवा जा रहा है हम लोगों ने मांग किया है कि मुच्चे मंतरी सड़क योजना के तास या परदा मंतरी सड़क योजना के तास हमारा रोड जल्दी से जल्दी श्विकरत किया जाए इस मांग को लेकर हमाँ क्लेक्टर में आये थे लेकिन वर्तमान परियोस में यदे बेखमा जाए तो दुनिया चांद पर पहुच गई है आधिवासी छेत्र में आज भी रोड की समयशा लेकर आधिवासी समाच आज भी परियास कर रहा है उनकी मुल्बूत सुविदाव के लेकर परियास कर रहा है . लोग विदान सबस्फ चुना हो रहा है . लेकिन उनने आज तक नहीं किया है है . यहां के सांसद मोदे है उन्होंना भी आज तक नहीं क्या है हम लोग यदि इन लोगों ने हमारा जल्दी से जल्दी काम का निराकरन नहीं किया, हमारी रोड की समय से का निराकरन नहीं किया, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें